Hey guys, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. चलिए डिस्कस करते हैं 23 January 2021 के daily current affair MCQ. और सीरीज को आप अगर सपोर्ट करना चाहते हैं, सीरीज आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक आप कर सकते हैं। कोशिश करते हैं यहाँ पर पच्चीस हजार लाइक्स की। Let's see if we can do that. पहला क्वेश्चन अगर हम देखें, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। हाल ही में लॉन्च हुई है ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2021। इस पर बहुत आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं, बहुत न्यूज में है ये, और ये 2021 में लॉन्च हुआ है इसका सोलहवां एडिशन। आपको सिंपली ये बताना है कि ये रिपोर्ट रिलीज करी किसने है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, और सही आंसर मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर सही आंसर है यहाँ पे option, option B, the World Economic Forum. Now जो ये रिपोर्ट है इसको मजाक में ऑनलाइन ये भी कहा जाता है कि ये है नॉस्ट्राडामस रिपोर्ट, क्योंकि इस रिपोर्ट में करी गई है भविष्यवाणी। सीरियस पॉइंट ऑफ व्यू से आप अगर देखो तो इस रिपोर्ट में बात की गई है कि किस तरीके से आने वाले पाँच से लेकर दस साल बहुत ही चुनौतीपूर्ण होंगे पूरी धरती के लिए। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है इस रिपोर्ट का कवर पेज। यहाँ पर उन्हें, अ, प्रिडिक्शन करी है कि हो सकता है कि इन द फ्यूचर और ज़्यादा बड़ी बीमारियाँ आएँ और ज़्यादा प्रॉब्लम्स आएँ, जियोपॉलिटिक्स में और ज़्यादा तनाव बढ़ेगा, हो सकता है कि वॉर भी हो सकती है। ऑनेस्टली स्पीकिंग आप ये पूरी रिपोर्ट अगर पढ़ेंगे तो हो सकता है कि आपको कुछ दिन तक नींद भी ना आए, and I am not kidding. तो अभी के लिए एग्जाम पर्सपेक्टिव से याद रख लेना कि ये रिपोर्ट रिलीज करी है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने, और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? ये हैं इन स्विट्जरलैंड। अच्छा, एक बात याद रख लेना कि इसको कंफ्यूज मत कर लेना एक और इंडेक्स से, ये है वर्ल्ड रिस्क इंडेक्स, ठीक है। ये लॉन्च हुआ था सितंबर 2020 में रिलीज हुआ था ये, और इसमें भारत की रैंक है 89। तो ये अलग चीज़ है, इसको रिलीज करती है यूएन की एक यूनिवर्सिटी। तो जो नाम है दोनों में फर्क है। ये है वर्ल्ड रिस्क इंडेक्स जो पार्ट है वर्ल्ड रिस्क रिपोर्ट का, और दूसरा है ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट। दोनों कंप्लीटली डिफरेंट है, याद रखिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि नेशनल गर्ल चाइल्ड डे ये हम सेलिब्रेट करते हैं इंडिया में हर साल January 24 को। ये हमने सेलिब्रेट किस साल शुरू किया था, किस साल पहली बार मनाया गया था इंडिया में गर्ल चाइल्ड डे? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। सही उत्तर अब मैं आपको बता रहा हूँ, राइट आंसर यहाँ पे है ऑप्शन डी 2008। जी हाँ, 2008 से हर साल हम सेलिब्रेट कर रहे हैं January 24 को एज गर्ल चाइल्ड डे, और इसको शुरू किया था उस वक्त Ministry of Women and Child Development ने। आज के समय ये मंत्रालय कौन संभाल रही है? आज के समय ये मंत्रालय संभाल रही है स्मृति ईरानी। अच्छा, साथ ही साथ ये भी याद रख लेना कि जो नेशनल गर्ल चाइल्ड डे है ये तो होता है January 24 को, एक इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे भी होता है। ये काफ़ी लोग कंफ्यूज कर जाते हैं इसमें। तो जो इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे है ये हम सेलिब्रेट करते हैं हर साल 11 अक्टूबर को, और ये डिक्लेयर्ड है बाय यूनाइटेड नेशंस। तो इस वजह से इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में आप कोई भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
नेशनल भी और इंटरनेशनल भी। और ये भी आपके माइंड में क्वेश्चन होगा कि गर्ल चाइल्ड डे की शुरुआत किसने पहले की थी, भारत ने या फिर यूएन ने? तो इसकी शुरुआत की थी हमारे प्यारे भारत ने। तो इंडिया ने इसको स्टार्ट किया था 2008 में, यूएन ने स्टार्ट किया था इसको 2012 से। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बहुत अच्छा सवाल है। हाल ही में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हॉल हॉल ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है एक वेपन, इसका नाम है स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन। ये टेस्ट किया गया है हॉक आई एयरक्राफ्ट से। आपको सिंपली ये बताना है कि जो ये स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन है जिसका एक्रोनिम है एस ए ए डब्ल्यू, इसको डेवलप किसने किया है? तो ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन बी डीआरडीओ। जी हाँ, डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया है और हाल ही में हॉल का एक बहुत ही खास एयरक्राफ्ट है हॉक आई, इससे इसको किया गया है टेस्ट। यहाँ पे आप अगर देखेंगे, ये आप देख पाएंगे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की ट्वीट है हॉक आई, ये इनका हॉक आई है। इसके थ्रू ये जो वेपन है ये हाल ही में टेस्ट किया गया है। और हॉल के लिए भी ये खास बात इसलिए है क्योंकि ये पहला स्मार्ट वेपन है जिसको टेस्ट फायर किया गया है from Hawk Eye M K one three two. और इस वेपन का यूज क्या है? इस वेपन का मेन काम है कि जो दुश्मन है उसके आपके रेडार, बंकर, रनवे 100 किलोमीटर की रेंज में डिस्ट्रॉय करने हैं, तो उसके लिए आप यूज कर सकते हैं ये बहुत ही अच्छा वेपन। और ऐसा नहीं है कि ये इसका पहला टेस्ट है, ये बस इसका पहला टेस्ट है from Hindustan Aeronautics Limited Hawk Eye. इससे पहले आईएएफ का जो एक विमान है जैगुआर फाइटर प्लेन, उससे भी ये टेस्ट कर चुके हैं। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपको बताना है कि किस स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने हाल ही में शुरू किया है mobile dispensing units for door delivery of ration supplies. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है कोरोना काल में और ये हाल ही में शुरू किया है ऑप्शन, ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी। और ये मोबाइल डिस्पेंसिंग यूनिट्स है क्या? क्या ये मोबाइल फोन से रिलेटेड है? नहीं, ये है डोर डिलीवरी व्हीकल्स, जिससे लोगों के घर में जो एसेंशियल सप्लाईज हैं, एसेंशियल कमोडिटीज हैं, राशन है, जैसे कि चावल, ये सब सीधा पहुंच जाएगा उनके घर में। लोगों को अपना राशन कार्ड लेकर बाहर लाइन लगाने की आवश्यकता है नहीं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? गवर्नर है यहाँ पर विश्वभूषण हरिचंदन। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला सवाल बहुत अच्छा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको यह बताना है वो कौन से इंडियन मैथमेटिशियन है जिनको हाल ही में मिला है बहुत ही prestigious Michael and Sheila Held prize 2021। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन ए निखिल श्रीवास्तव। निखिल श्रीवास्तव को मिला है ये अवार्ड, मगर ये अवार्ड इन्होंने अकेले नहीं जीता, ये अवार्ड इनको मिला है मगर ये अवार्ड शेयर करेंगे ये तीन लोगों के साथ। Nikhil Srivastava by the way कोई स्टूडेंट नहीं है, ये अपने आप में एक एसोसिएटेड प्रोफेसर हैं of mathematics at the University of California और इन्होंने हाल ही में कुछ मैथमेटिशियंस के साथ मिलकर रामानुजन की कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल इक्वेशन सॉल्व करी है, जिससे काफ़ी हेल्प मिलेगी इक्वेट करने में बिटवीन एल्जेब्रा, ज्योमेट्री और ग्राफ थ्योरी। ये बताया जा रहा है कि कंप्यूटर साइंटिस्ट के लिए एक काफ़ी अच्छा ब्रेक थ्रू है, तो याद रखिएगा इनको मिला है Michael and Sheila Held prize 2021। और यहाँ पे आप देख पाएंगे इसका आर्टिकल है द न्यू इंडियन एक्सप्रेस का। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे यह पूछ रहा है कि हाल ही में किसने जीती है दसवीं नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप, जिसको ऑर्गेनाइज किया था ice hockey association of India ने गुलमर्ग में। यहाँ पे है आपकी ऑप्शंस। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन बी आईटीबीपी। जी हाँ, आईटीबीपी ने जीती है यहाँ पर tenth national ice hockey championship. ITBP की फुल फॉर्म क्या है? ये है इंडो तिब्बतियन बॉर्डर पुलिस। जो चाइना के साथ हमारी बॉर्डर है, यहाँ पर प्राइमरली बॉर्डर पे आपको आईटीबीपी के सोल्जर्स ही मिलेंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे दूरदर्शन का आर्टिकल है, Indo Tibetan border police win IHAI national ice hockey championship in Gulmarg. और गुलमर्ग अपने आप में एक हिल स्टेशन है जो आपको मिलेगा जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर की बारामूला डिस्ट्रिक्ट में टू बी प्रिसाइज। तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि international day of education, international, ठीक है, नेशनल ये इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन हम ऑब्जर्व करते हैं किस डेट को एवरी सिंगल ईयर। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन। सही उत्तर यहाँ पे आपका ऑप्शन, ऑप्शन सी 24 January. 24 January को हर साल हम सेलिब्रेट करते हैं as international day of education. और 24 January को हम इसको सेलिब्रेट क्यों करेंगे? क्योंकि यूएन की जनरल असेंबली ने प्रोक्लेम किया था कि ये डे होगा as the international day of education. और इस बार 24 January 2021 को हम ओवरऑल सेलिब्रेट करेंगे third international day of education. और इसका एक थीम भी है इस बार, थीम है recover and revitalise education for the COVID nineteen generation. COVID nineteen generation मतलब आप सब, आप सब हैं कोविड नाइनटीन जनरेशन। तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि अंडमान और निकोबार कमांड कंडक्ट करेगी एक बहुत ही बड़े स्केल पर जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज। आपको सिंपली ये बताना है कि जल्द ही जो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज होगी अंडमान और निकोबार कमांड में, इसका नाम क्या है? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन ए, कवच। यहाँ पे आप देखेंगे इस पे आर्टिकल भी है ऑल इंडिया रेडियो का, लार्ज स्केल, बहुत ही बड़े स्केल पे हो रही है, तो इसलिए काफी इंपॉर्टेंट है। Large scale joint military exercise Kavach to be conducted next week. और इसमें पार्टिसिपेट कौन-कौन करेगा?
Army, navy, air force, Indian coast guard, बहुत ही बड़े स्केल पे होगी, तो इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि विश्व प्रसिद्ध crack K nine Q R T quick reaction team, ये एक रिएक्शन टीम है, वीडियो रिएक्शन टीम नहीं है, ये सिक्योरिटी फोर्सेस से रिलेटेड है, ये हाल ही में न्यूज में है। आपको ये बताना है कि crack K nine Q R T इनमें से किसका पार्ट है, सीआरपीएफ का, आईटीबीपी का, एनडीआरएफ का या फिर सीआईएसएफ का। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन बी, आईटीबीपी का। आईटीबीपी अगेन न्यूज में है, इन्होंने चैंपियनशिप भी जीती और crack Q nine Q R T ये भी हैं आईटीबीपी के ही पार्ट। और आजकल ये न्यूज में क्यों है? क्योंकि देखो इस टीम में है कुत्ते, ये बेसिकली जो बहुत ज़्यादा ट्रेन डॉग्स होते हैं उनकी ये टीम है। ये इस बार 26 January की परेड में सिक्योरिटी का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होंगे। याद रखिएगा आईटीबीपी की crack K nine Q R T dog squad team. K nine आपको पता होगा उन डॉग्स को, उन कुत्तों को कहते हैं जो प्रॉपरली ट्रेंड होते हैं फॉर सिक्योरिटी एजेंसीज। और यहाँ पे आप देख पाएंगे दूरदर्शन की ट्वीट है, crack K nines of ITBP for Republic Day parade security duties in Delhi. अगला सवाल आपसे ये पूछ रहा है कि हाल ही में पीएम मोदी ने एड्रेस किया है 18वीं कॉन्वोकेशन को of Tezpur university. Tezpur university किस स्टेट में लोकेटेड है? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, त्रिपुरा, मणिपुर, सिक्किम या फिर आसाम। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन डी आसाम। जी हाँ, तेजपुर यूनिवर्सिटी आपको मिलेगी आसाम में। और एक बार आसाम को मैप में देख भी लेते हैं। सो, यहाँ पे आप देख पाएंगे ये एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत। और यहाँ पे आप देखोगे बहुत ही इंपॉर्टेंट नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट आसाम। और यहाँ पे जो नदी जा रही है ये है ब्रह्मपुत्र नदी। आसाम बॉर्डर शेयर करता है इन स्टेट के साथ, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और यहाँ पर वेस्ट बंगाल। और तेजपुर आसाम का एक शहर है। आसाम की कैपिटल क्या है? आसाम की कैपिटल है Dispur. Okay, very important. So अब बात करते हैं उस क्वेश्चन की जो मैंने आपसे पूछा था 22 January 2021 को। हमारे भारत के संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज? सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी, 11 फंडामेंटल ड्यूटीज हैं in the Indian constitution. Ankit Singh ने समराइज यहाँ पे काफी अच्छा किया है, जो ये फंडामेंटल ड्यूटीज हैं इनके बारे में लिखा है। और जो ये फंडामेंटल ड्यूटीज हैं बहुत सारी, ये ऐड करी गई थी through the forty second amendment act of 1976। अच्छा, ये जो एडिशन हुआ था ये किस कमेटी की रिकमेंडेशन पे हुआ था? This was done under Swaran Singh committee, very important. तो अब मैं आपसे पूछता हूं आज का प्रश्न, नेताजी सुभाष चंद्र बोस आजकल बहुत न्यूज़ में है, पराक्रम दिवस के बारे में भी आपको पता होगा, तो इसी से रिलेटेड आपसे एक क्वेश्चन है। आपको यह बताना है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद रेडियो शुरू किया था किस देश से? बाद में देखो ये बहुत कंट्रीज में फैला, मगर इसकी शुरुआत किस देश में हुई थी? ये प्रश्न आया था सीडीएस 2018 के एग्जाम में? ऑप्शन है आपके पास जापान, ऑस्ट्रिया, जर्मनी या फिर मलेशिया। कमेंट सेक्शन में करो इसका आंसर। सही आंसर मैं आपको दूंगा कल। और अगर आपको किसी का आंसर कमेंट सेक्शन में लगता हो अच्छा तो उसको आप लाइक भी कर सकते हैं, एनकरेज करिए उनको, और वीडियो को भी आप लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। तो ये है अंत इस वीडियो का। मिलता हूं आपसे कल सुबह। God bless you all.